दोस्तों सावधान, शादीशुदा महिलाएं इस दिन भूल कर भी अपने बाल कभी ना धोएं, खासकर से सुहागिन महिलाएं हो जाएं सावधान। इस दिन बाल धोने से परिवार पर संकट आता है और आपकी संतान के साथ कुछ भी हो सकता है। ऐसे में आपके पति की जान संकट में पड़ सकती है। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्र में अनेकों परंपराओं को आज भी विशेष महत्व दिया जाता है। शादी विवाह और अंतिम संस्कारों के अलावा कई ऐसी परंपराएं आज भी विद्वान हैं जिनका अनुसरण हर भारतीय पुरुष अथवा महिलाएं करती हैं। इसी कार्य में सुहागिन महिलाओं को भी कुछ काम करने से पहले शुभ अशुभ का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आपको बता दें, बतौर उदाहरण हिंदू धर्म में दिन विशेष सुहागिन महिलाओं को बाल धोना निषेध माना गया है। सप्ताह के कुछ विशेष दिन यदि सुहागिन महिलाएं अपने बाल धोएं तो उनके पति पर बाधा आ सकती है, यहाँ तक कि आपकी संतान परिवार को भी कष्ट हो सकता है। यह तमाम जानकारियां हिंदू धर्म शास्त्रों में वर्णित हैं। यदि आप मानते हैं हिंदू धर्म को तो आप इन्हें माने, कोई किसी के लिए बाध्यता नहीं होती है। अगर आप नहीं मानते हैं, आप रोजाना भी बाल धो सकते हैं, उसकी कोई मनाही नहीं है। लेकिन जो लोग मानते हैं किसी भी तरह के पूजा पाठ से, व्रत त्योहारों से जुड़े हुए, वो उन्हीं लोगों के लिए होते हैं जो उनको मानकर उनका पालन करते हैं। महिलाओं को किस दिन बाल धोना चाहिए और किस दिन नहीं, दोस्तों ऐसा कहा जाता है सोमवार के दिन बाल धोने से घर की बहू बेटियों पर कर्ज का भार बढ़ता है, साथ ही घर में आर्थिक परेशानियां भी आती हैं। अन्य महिलाओं के अनुसार घर की महिलाओं को सोमवार के साथ साथ बुधवार और गुरुवार को भी बाल नहीं धोना चाहिए। कहा जाता है कि इससे भाई को कर्ज की परेशानी झेलनी पड़ती है। वहीं गुरुवार को महिलाओं के बाल धोने से भी बाल ना धोने की सलाह दी जाती है। माना जाता है कि गुरुवार के दिन बाल धोने से घर परिवार में बरकत नहीं रहती, साथ ही कई प्रकार की आर्थिक परेशानियां भी झेलनी पड़ती हैं। मंगलवार से जुड़ी मान्यताओं के अनुसार सुहागिन महिलाओं को इस दिन बाल नहीं धोने चाहिए। यदि कोई महिला मंगलवार के दिन अपने बालों को धोती है तो उसके पति की आयु घटती चली जाती है। हालांकि इस दिन कुंवारी कन्याएं बाल धो सकती हैं। गुरुवार के दिन बाल धोने से धन की कमी बनी रहती है। बृहस्पतिवार की कथा में ऐसा वर्णन आता है कि रानी बाल धोती थी, उसका जितना भी धन था सब नष्ट हो गया। इसलिए मान्यता प्रचलित है कि गुरुवार के दिन सुहागिन महिलाओं को बाल नहीं धोना चाहिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।